कल वित्त मंत्री जी ने कुल 12 ट्वीट किए। पता नहीं कौन सी उन पे बाध्यता थी वो ट्वीट करने की, पर एक ट्वीट बड़ा रोचक था। उसमें उन्होंने पेट्रोल और डीजल पर जो एक्साइज ड्यूटी केंद्र सरकार ले रही है वो घटाई। पेट्रोल पर एक्साइज ड्यूटी जो पहले मौजूदा थी उससे केंद्र सरकार ने आठ रुपये घटाई, डीजल पर छः रुपये घटाई। अब हमारा एक कैलकुलेशन हमने किया है और आपको वो कैलकुलेशन मैं ज़रूर दूँगा। मुझे उम्मीद थी कि आज जब मैं इस प्रेस वार्ता के लिए आ रहा हूँगा तो भारतीय जनता पार्टी का प्रचार प्रसार डिपार्टमेंट पूरे दिल्ली में थैंक यू मोदी जी के पोस्टर ज़रूर लगाएगा, पर लगता है आज संडे है तो वो छुट्टी पे है। तो उन थैंक यू मोदी जी वाले लोगों से मैं ये पूछना चाहता हूँ, ये कौन सा गणित है कि आप पहले पिछले 60 दिनों में पेट्रोल के दाम 10 रुपये बढ़ा दो और फिर पेट्रोल के ऊपर एक्साइज ड्यूटी आप 8 रुपये घटा दो। वो कौन सा गणित है कम करने का जिसमें 60 दिनों में डीजल के दाम में आप पिछले 60 दिनों में 10 रुपये बढ़ा दो और 7 रुपये कम कर दो? ये कौन सा गणित है? ये तो एक, एक, एक मुझे बड़ा एक रोचक किस्सा याद आता है कि एक दुकान पे हमेशा सेल लगी हुई होती थी। तो हमने पूछा उससे कि भाई साहब ये सेल आपके चौबीसों घंटे तीन सौ पैंसठ दिन सेल क्यों? बोले पहले बढ़ा देते हैं फिर सेल दे देते हैं, तो पहले 25% बढ़ा दो फिर 15% सेल दे दो फिर 10% तो फिर भी आगे हो। और उसके लिए देश को बोलना है थैंक यू मोदी जी कि आपके पास ऐसा हुनर है कि आप चीज को घटा के भी बढ़ा देते हो। उस हुनर का आ, कल वित्त मंत्री जी ने उसकी एक, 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 आ, हमारे सामने उस, उस हुनर को रखा। कुछ आंकड़े देता हूं साथियों। अप्रैल 2014 में पेट्रोल पर केंद्र सरकार नौ रुपये अड़तालीस पैसे प्रति लीटर एक्साइज ड्यूटी लेती थी, जो आज मई 2022 में कम करने के बावजूद, ये कम करने के बावजूद भी उन्नीस रुपये नब्बे पैसे है। मतलब 2014 की तुलना में पेट्रोल पर आज भी केंद्र सरकार दस रुपये बावन पैसे प्रति लीटर एक्साइज ड्यूटी ज्यादा ले रही है। अर्थात जो 2014 में एक्साइज ड्यूटी थी उससे दोगुनी से भी ज्यादा, more than twice still government of India is charging the excise duty on petrol. तो ये तो हुई पेट्रोल की बात। डीजल और भी इसमें रोचक है। अप्रैल 2014 में केंद्र सरकार दो, तीन रुपए छप्पन पैसे प्रति लीटर डीजल पर एक्साइज ड्यूटी लेती थी। मोदी जी की जो thank you Modi ji policy के तहत आज पंद्रह रुपए अस्सी पैसे प्रति लीटर हुई है कम करने के बावजूद, अर्थात तीन रुपए छप्पन पैसे जो हम लेते थे वो आज पंद्रह रुपए अस्सी पैसे है, अर्थात चार गुना से भी ज्यादा, मोर देन फोर टाइम्स। उसके लिए thank you Modi ji. लगाओ poster thank you Modi ji के कि भाई पहले से आपने चार गुना ज्यादा डीजल पर एक्साइज ड्यूटी ले ली, इसके लिए देश आपका आभारी मोदी जी। पहले से पेट्रोल पर आपने दोगुनी से ज्यादा एक्साइज ड्यूटी आज भी ले रहे हो, उसके लिए thank you Modi ji. अब गैस पे आ जाते हैं, तो गैस पे भी thank you तो बोलना पड़ेगा। मई 2014 में गैस सिलेंडर, और यहां पे उज्ज्वला नॉन उज्ज्वला वो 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 कोई डिस्टिंक्शन नहीं है, गैस सिलेंडर देश के हर व्यक्ति को मिलता था 414 रुपए में। आज उज्ज्वला स्कीम के तहत गैस सिलेंडर मिल रहा है कम करने के बावजूद 803 रुपए में, अर्थात लगभग दोगुने आपने गैस की कीमतें कर दी, और वो भी सिर्फ उज्ज्वला के लिए, नॉन उज्ज्वला के लिए तो 1003 ही है। इसके लिए भी thank you Modi ji, हम हमारा भी thank you स्वीकार कीजिए कि आपके पास इतना बड़ा हुनर है कि आपने गैस की कीमतें कम करने के बावजूद भी दोगुनी बढ़ा दी। This is this is an art that you are reducing but still it is increasing. आप कम कर रहे हो पर फिर भी बढ़ रही है। आपने 200 रुपए कम किए फिर भी गैस की कीमतें दोगुनी से ज्यादा हो गई। और ऐसा क्यों हुआ यह आप लोगों को समझना पड़ेगा। ऐसा इसलिए हुआ गैस की कीमतों में कि जब केंद्र सरकार ने गिव it up scheme चालू की थी ना, गिव it up, तो केंद्र सरकार ने भी सब्सिडीज को गिव it up कर दिया। जो लोगों को गैस सिलेंडर पे सब्सिडी 2014 के पूर्व की सरकारें दिया करती थी, मोदी जी ने कहा आप भी दे दो हम भी दे देते, गिव it up, तो उन्होंने सब्सिडी को गिव it up कर दिया। इसका आंकड़ा है मेरे पास, 2014 में गैस पर सब्सिडी केंद्र सरकार वहन करती थी 36,500 करोड़। 2013-14 में यह आंकड़ा था छियालीस हजार चार सौ अट्ठावन करोड़, और आज हो गया शून्य, क्योंकि मोदी जी ने सब्सिडी देना बंद कर दिया। और उज्ज्वला स्कीम के तहत सिलेंडर की कीमत आज 803 है और नॉन उज्ज्वला के लिए 1003 है। दोनों में ही नॉन उज्ज्वला के लिए जो 2014 में सिलेंडर की कीमत थी उसे दोगुनी से ज्यादा कर दी, और उज्ज्वला वालों के लिए दोगुनी तक ही सीमित रखा। उसके लिए आपको बहुत बहुत thank you. फिर वित्त मंत्री जी ने एक और आंकड़ा दिया, बोला इन्फ्लेशन, महंगाई हमने बढ़ने नहीं दी, कोई भी आवश्यक वस्तुओं के दाम हमने बढ़ने नहीं दिए। वित्त मंत्री जी, प्याज तो आप नहीं खाती, आपने हम देश को बताया, पर गर्मी में नींबू की शिकंजी तो कभी कभार पीती होगी मैडम, शिकंजी।
तीन सौ रुपए प्रति किलो नींबू बिका है वित्त मंत्री जी, और आप कह रहे हो कि महँगाई नहीं, हमने सप्लाई चेन का कोई डिस्ट्रप्शन नहीं होने दिया। देश में नींबू तीन सौ रुपए किलो बिक गया और वित्त मंत्री जी कह रही है कि हमने महँगाई नहीं बढ़ने दी। वित्त मंत्री जी, मैं तो आप ही के डिपार्टमेंट के, आप ही की सरकार के कुछ आंकड़े आपके सामने रखना चाहता हूँ। डब्ल्यूपीआई अप्रैल 2022 में 15.1 प्रतिशत, fifteen point one percent wholesale price index और रिटेल इन्फ्लेशन 7.79 परसेंट। वित्त मंत्री जी ने अपने ट्वीट में कहा महँगाई नहीं है देश में, there is nothing called as inflation in our country. ये 7.79 तो रिटेल इन्फ्लेशन है, ये मेरा आंकड़ा नहीं, ये भारत सरकार का आंकड़ा है। डब्ल्यूपीआई आपका 15.1 परसेंट है, ये मेरा आंकड़ा नहीं है, भारत सरकार का आंकड़ा है। क्या ये आंकड़े देखने के बाद भी वित्त मंत्री जी आपका जो ट्वीट में जो भाषा थी कि हमने इन्फ्लेशन को, महँगाई को नहीं बढ़ने दिया, क्या ये आंकड़े गलत है या आपके ट्वीट की भाषा और आपके ट्वीट का मंतव्य गलत है? फिर एक ट्वीट वित्त मंत्री जी ने किया, हम गरीबों का बहुत ध्यान रखते हैं। बिल्कुल वित्त मंत्री जी, ऑक्सफैम और सीएमआई की रिपोर्ट तो कुछ दूसरा ही चीज बता रही है। ऑक्सफैम की रिपोर्ट कहती है वित्त मंत्री जी कि 2021 में चौबीस प्रतिशत, एट्टी फोर, चौरासी प्रतिशत हाउस होल्ड्स की इनकम घटी और बिलियनियर्स की ग्रो करी। सीएमआईई की रिपोर्ट कहती है कि 2021 में संतानवे, नाइन्टी सेवन परसेंट इंडियंस की आय घटी और ऑफ कोर्स जो तीन परसेंट कौन है आपको भी पता है, तीन परसेंट की बढ़ गई। अब देश के युवा, देश के मध्यम आय वर्गीय परिवार, देश के निम्न आय वर्गीय परिवार, वो इक्वेशन, वो फॉर्मूला आपसे जानना चाहते हैं वित्त मंत्री जी, जो उन तीन प्रतिशत लोगों के पास है जिनकी इनकम घट बढ़ रही है, और संतानवे प्रतिशत को वो फॉर्मूला दे दीजिए ना। तो आप कह रहे हो कि हम पुअर का ध्यान रखते हैं, यहाँ तो सीएमआई और ऑक्सफैम दोनों की रिपोर्ट कह रही है कि हिंदुस्तान में संतानवे प्रतिशत लोगों की आय 2021 में घटी, सिर्फ तीन प्रतिशत की बढ़ी। ऑक्सफैम की रिपोर्ट कहती है चौरासी प्रतिशत की घटी, सिर्फ बाकी लोगों की बढ़ी। देश में बिलियनियर्स की जो, जो ग्रोथ है सिर्फ उनकी ग्रोथ हो रही है, ना तो मिडिल क्लास की हो रही है, ना लोअर इनकम ग्रुप की हो रही है, ना किसानों की हो रही है, ना मजदूर की हो रही है। तो वित्त मंत्री जी, ये जो आपका, आपका जो एक्सपेक्टेशन था कि देश बोलेगा थैंक यू मोदी जी, वो रियलिटी ये है कि what you have done to India Modi ji. We are asking what you have done to India Modi ji. क्या इसके लिए धन्यवाद दें कि आज भी एक्साइज ड्यूटी पेट्रोल पर जो 2014 पे थी उससे दोगुनी से ज्यादा आप वसूल कर रहे हो? क्या इसके लिए धन्यवाद दें कि आज भी एक्साइज ड्यूटी डीजल पर जो 2014 में थी उससे <clears throat> लगभग <clears throat> चार गुना आप वसूल कर रहे हो? मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को ये जो आठवीं क्लास की जो ट्रिक्स है ना कि पहले 40 परसेंट बढ़ाओ, फिर 25 परसेंट कम कर लो, तो 15 परसेंट तो अभी बढ़ावा ही है ना। अभी तक मार्च में जो कीमतें थी Petrol-Diesel की उससे ज्यादा है। तो आप क्या मार्च में कीमतें ज्यादा थी कि कम थी? उस समय भी ज्यादा थी। अगर आपको सब्सटेंशियल राहत देनी है तो 2014 के लेवल पर Petrol-Diesel और गैस के दाम करिए, और उसको करने के लिए आपके, आप वो नहीं कर पाएंगे क्योंकि उसके लिए देश आपको thank you वास्तव में बोलेगा, पर आपको कृत्रिम आर्टिफिशियल thank you चाहिए, पोस्टर लगा लगा के अपना वाहवाही लुटानी है, जबकि Petrol-Diesel और गैस के दाम 2014 से लेवल से ज्यादा है।